अगर दोस्तों आप Aadhar card के साथ mobile number को जोड़ना चाहते हैं और आप काफ़ी परेशान हैं काफ़ी दिनों से, तो दोस्तों इस वीडियो को आप केवल कंप्लीट देख लीजिए। इस वीडियो के माध्यम से देखने के बाद आपको Aadhar card में mobile number जोड़ने के लिए काफ़ी आसान हो जाएगा। तो दोस्तों कैसे आपको जोड़ना है सब कुछ बताएंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको बताना चाहता हूं कि अगर आप इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए। इस वीडियो को लाइक करना भूल जाते हैं, एक छोटी सी कमेंट कर देंगे वीडियो देखने के बाद। और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। इस चैनल के माध्यम से प्रतिदिन दोस्तों इसी तरह का वीडियो मिलती रहती है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल ओपन कर लेंगे और सबसे पहले आप Aadhar card की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आ जाएंगे। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे U I D A I dot G O V dot in लिखकर सर्च करना है। इस वेबसाइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। वहां से दोस्तों जाकर आप घर बैठे आसानी से Aadhar card के साथ mobile number को जोड़ सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे गेट आधार, और यहाँ पर आपको काफ़ी सर्विस देखने को मिल जाता है। जैसे यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे बुक एंड अपॉइंटमेंट, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको वीडियो छोड़ के नहीं जाना है, कंप्लीट बताने वाले हैं। इस वीडियो को अच्छे से देख लीजिए, उसके बाद दोस्तों आप ट्राई करेंगे। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर फ्रेश Aadhar card बना सकते हैं, यहाँ पर Aadhar card में नाम अपडेट कर सकते हैं, address, mobile number, email ID और डेट ऑफ बर्थ, जनरल। यहाँ पर देख पा रहे होंगे दोस्तों बायोमेट्रिक्स फोटो, यहाँ पर फिंगरप्रिंट। तो यहाँ पर दोस्तों आसानी से इन सभी को Aadhar card में दोस्तों आप अपडेट कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर आपको सेलेक्ट सिटी लोकेशन यहाँ पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर दोस्तों अपने नज़दीकी जो भी आपका पोस्ट ऑफिस होगा यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लेंगे, या फिर आपको शहर में जो भी आपका आधार सेंटर केंद्र होगा यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। और यहाँ पर प्रोसीड टू बुक अपॉइंटमेंट के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे आधार अपडेट करना चाहते हैं कि न्यू आधार बनाना चाहते हैं कि आप मैनेज अपॉइंटमेंट करना चाहते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको आधार अपडेट के ऊपर क्लिक कर देना है। और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर आपको mobile number डाल देना है, कैप्चा कोड को डाल देना है और यहाँ पर आपको सेंड ओटीपी के ऊपर क्लिक करना है। तो चलिए यहाँ पर हम फटाफट डाल लेते हैं दोस्तों। यहाँ पर आपको mobile number पर एक ओटीपी भेज दिया गया है, तो यहाँ पर आपको ओटीपी को डाल लेना है और उसके बाद दोस्तों वेरीफाई ओटीपी के ऊपर क्लिक करना है। तो चलिए यहाँ पर हम ओटीपी अपना डाल लेते हैं। ओटीपी डालने के बाद दोस्तों वेरीफाई ओटीपी के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर दोस्तों आपको देख पा रहे होंगे Aadhar card जो भी आपका होगा यहाँ पर डाल देना है और यहाँ पर आपको Aadhar card में जो नाम होगा यहाँ पर डाल देना है और यहाँ पर अपना स्टेट और यहाँ पर सिटी और यहाँ पर आधार सेवा केंद्र यहाँ पर चलिए हम डाल लेते हैं। डालने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आप जैसे ही नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे Aadhar card में दोस्तों आप क्या अपडेट करना चाहते हैं, क्या सुधार करना चाहते हैं। अगर दोस्तों आप नाम सुधार करना चाहते हैं क्लिक कर देंगे। अगर आप नया mobile number को जोड़ना चाहते हैं न्यू mobile number के ऊपर क्लिक कर देंगे और यहाँ पर आपको ईमेल आईडी डाल देना है। आपके पास जो ईमेल आईडी होगा यहाँ पर डाल देंगे और यहाँ पर आपको फिर से आपको नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों आप आधार सेंटर में कब जाने के लिए इच्छुक है, यहाँ पर आप टाइम सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पर दोस्तों आप डेट भी सिलेक्ट कर लेंगे। आपको यहाँ पर किस डेट को अवेलेबल है यहाँ पर शो करेगा। यहाँ पर आपको नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपके पास एक रिसिप्ट मिलेगा जो आप डाले होंगे, इसी रिसिप्ट को दोस्तों आपको लेकर जाना है और यहाँ पर आपको सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद ओके के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों आप जिस डेट को यहाँ पर सेलेक्ट किए हैं टाइम डेट, उसी डेट को दोस्तों आपको आधार सेवा केंद्र जाना है और वहां पर दोस्तों आपको फ्री में आपको Aadhar card में mobile number update हो जाएगा। तो दोस्तों आप इस तरह से बड़ी आसानी से घर बैठे आसानी से अपॉइंटमेंट लेकर आप आधार सेंटर में जाकर कहीं पर भी दोस्तों आप बुक कर कर आसानी से Aadhar card में mobile number को जुड़वा सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट के जरिए बता सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करें। दोस्तों अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे। चलिए दोस्तों नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।